तीन गैम्लिंग गैम्लिंग यनी सट्टेवाजी वैसे तो ये खेल भारत में प्राचीन काल से ही खेला जाता रहा है वेदों में भी इसको खेले जाने का वरणन मिलता है और आज भी काफी चर्चा में है इसमें बहुत पैसा जीत कर जल्दी अमीर होने की लालसा लोगों को इस ओर ज्यादा कर्शित करती है लेकिन इसका एक काला सच ये भी है कि ये आदमी को फकीर भी बना सकता है साथ इसकी आदद भी जल्दी लगती है और इसलिए भारत में इसे बैन करतिया क्या के समय लोगडाउन में लोग लंबे वक्त तक खर में बेरोजगार रहें तो इस समय अपनी फनाशन लीट्स को पूरा करने के लिए उन्हें ऑनलाइन गैंबलिंग एक सही और सरल रास्ता लगा पिछले कुछ सालों में भारत में 2020-2021 में उन्लाइन गैंबलिंग के सबसे अधिक मामले सामने आए है